Redmi Note 4 के लिए Corvus OS का 17.0 ऑफिशियल तो फिलहाल हमें देखने को अभी तक नहीं मिला है, आगे भी शायद तक अब देखने को नहीं मिलेगा अभी तो। बाकी आपका जो 16.8 ऑफिशियल लास्ट बिल्ड था 17.0 से पहले वाला, तो उसका आपका Review आई बटन पे मिल जाएगा, तो आप अगर देखना चाहो देख लेना। लेकिन यहाँ पे उसके बाद जो चेंजेस हुए हैं 17.0 को, तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा। और ऑफिशियल के मुकाबले इस अनऑफिशियल, क्योंकि ये अनऑफिशियल है 17.0 का, तो इसके मुका-, उसके मुकाबले इसमें क्या क्या डिफरेंस आपको देखने को मिलते हैं उनके बारे में भी बताने वाला हूँ। और ये रोम आपका बाय डिफ़ॉल्ट आपको ओवरक्लॉक्ड मिल जाता है, और यहाँ पे कौन सा कर्नल है, क्या कुछ मिलता है, सभी के बारे में हम बात करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर वॉच करिएगा, कंप्लीट Review आपको मिलने वाला है कि 17.0 में क्या हमें मिलता है न्यू फीचर, और ऑफिशियल के मुकाबले इस अनऑफिशियल में क्या कुछ चेंजेस मिलती है उसके बारे में भी आपको बताऊंगा। तो चलिए वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो जैसा कि Corvus OS का यहाँ पे 17.0 Vanguard Unofficial बिल्ड मिल जाता है, एंड्रॉयड वर्जन 11 है, तो यहाँ पे एंड्रॉयड वर्जन हमारा 11 है, मेंटेनर 11 जैसे कि, और आपका जो सिक्योरिटी पैच है एक October 2021 का मिल जाता है। कर्नल हमारा यहाँ पे फ्यूजन का 4.9 बेस्ड कर्नल मिल जाता है, जो ऑफिशियल था पिछला वाला बिल्ड उसके अंदर स्लीपी कर्नल मिलता था, लेकिन ये फ्यूजन आपका ओवरक्लॉक्ड है 2.21 जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, तो ओवरक्लॉक्ड है। सेलेनेक्स आपका इन्फोर्सिंग ही रहने वाला है। और फिर हम सेटिंग्स की तरफ चलते हैं तो यहाँ पे क्या हुआ है कि अभी फिलहाल 17.0 के अंदर आप जो एनिमेशन ऊपर मिलते थे वो रिमूव हो चुके हैं। तो अगर आप देखोगे किसी भी सेटिंग में ऊपर एनिमेशन नहीं मिलता है। वहीं कोरवस सेटिंग में चलते हैं तो ये जैसे कि अनऑफिशियल है, तो यहाँ पे रेवन डेस्क हमें देखने को नहीं मिलेगा इसके अंदर में। थीम्स के अंदर जाते हैं तो यहाँ पे एक ही चेंज आपको मिल जाता है, वो भी क्या हुआ है, थीम्स तो आपको यहाँ पे सेम मिलती है, लेकिन यहाँ पे चेंज क्या हुआ है कि एसेंट पीकर जो यहाँ पे दिया गया है, तो यहाँ पे जो रीसेट कर दिया है उसके बगल में अगर आप देखोगे एक छोटा सा यहाँ पे रैंडम वाला जो आइकन है वो मिल जाता है। उस पर टैप करोगे तो यहाँ पे रैंडम आपका जो एसेंट कलर है वो चेंज होता है यहाँ से। तो ये एक ऑप्शन है जो कि आपको न्यू यहाँ पे थीम के अंदर देखने को मिलने वाला है, यानी कि रैंडम आप जो है एसेंट कलर को चेंज कर पाओगे। लेकिन जब भी अप्लाई करो थोड़ा सा वेट कर लेना, नहीं तो लैग स्टार्टिंग में करता है, थोड़ा टाइम दे देना, कुछ सेकंड अप्लाई सही से हो जाएगा, उसके बाद यूज़ करना तो अच्छे से ये काम करेगा। तो इस तरीके से आप जो है टैप करके डायरेक्ट आप एसेंट कलर को चेंज कर पाओगे। रीसेट करना तो डायरेक्ट रीसेट वाले पे टैप कर सकते हो, वापस नॉर्मल हो जाएगा। जो कि आप सेटिंग में जा करके पहले सेलेक्ट करते थे कलर को, तो अब यहीं पे टैप करके रैंडम कलर ये चेंज हो जाएगा। तो ये चीज़ आपको मिल जाता है। और अब हम यहाँ पे चलते हैं कोरवस सेटिंग्स के, यहाँ पे कोरवस जो कि रेवन लायर के अंदर में, तो यहाँ पे भी आप देखोगे तो सिस्टम कुछ इस तरीके से लिखा हुआ मिल रहा है, लॉक स्क्रीन और साइड में एनिमेशन अब है, जो कि एनिमेशन पहले ऊपर ही मिलता था वो भी बड़ा था, जैसे कि बाहर बाकी सेटिंग में था, सेटिंग में तो रिमूव हुआ, लेकिन यहाँ पे इस तरीके से है। अब यहाँ पे नोटिफिकेशन के अंदर क्या है कि यहाँ पे जो आपका रिटीकर का एक ऑप्शन मिलता था नोटिफिकेशन काउंट के नीचे में, वो रिमूव हो चुका है। और जेस्चर के अंदर आपको कोई चेंज नहीं मिलेगा, पूरी सेटिंग सेम रहेगी। मिसलेनियस के अंदर जाओगे तो यहाँ पे Gaming Mode आपका न्यू हो चुका है। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो क्विक स्टार्ट ऐप आप हो गया, या फिर मेन्यू ओपेसिटी लेवल हो गया आपका, या फिर परफॉर्मेंस के लिए, तो ये सभी जो है लेटेस्ट में ही मिलते हैं। और ये पूरा का पूरा आपका Gaming Mode यहाँ पे लेटेस्ट है, और इसका लेआउट इंटरफेस कैसा है वो आपको गेम में आगे दिखाऊंगा। फिलहाल ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलने वाली, आंसरिंग कॉल ऑटोमेटिकली ये सारी चीज़ें मिल जाता है, डिसेबल जेस्चर मिल जाता है, तो ये आपको मिलने वाला है। और यहाँ पे जो आपका डैशबोर्ड आइकन दिया गया, इसके नीचे फुल स्क्रीन ऐप का एक ऑप्शन था वो रिमूव हो चुका है और नीचे फिर कहीं भी कोई भी चेंजेस यहाँ पे नहीं मिलती है। अब चलते हैं लॉक स्क्रीन में, तो लॉक स्क्रीन के अंदर आपको एक भी चेंज देखने को नहीं मिलेगा, पूरी सेटिंग सेम रहने वाली है। वहीं स्टेटस बार के अंदर आपका क्या है कि बैटरी ऑप्शन में अगर आप जाओगे तो यहाँ पे आपको टोगल मिल जाता है कलरफुल बैटरी आइकन का, जो कि यहाँ पे अगर आप देखोगे तो बैटरी आइकन जो है कलर है ग्रीन में दिख रही है। तो अब ये भी इसमें भी एक चीज़ है कि अगर आप यहाँ पे आइकन पोर्ट्रेट वाला अगर आप सेलेक्ट करते हो तो कोई भी कलर आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो बस इसके जो पोर्ट्रेट वाला पोर्ट्रेट वाला आइकन स्टाइल है उसमें चेंज नहीं होता, बाकी सब में आपको आइकन स्टाइल यहाँ पे आइकन मिल जाएगा। जब भी इनेबल करोगे थोड़ा सा टाइम दे देना ये अप्लाई होने में, या फिर रिबूट कर देना सिस्टम यूआई को, तो ये अप्लाई हो जाएगा। और क्लॉक के अंदर कोई चेंज नहीं है। आइकन मैनेजर में भी अगर आप जाते हो तो यहाँ पे जो आइकन पहले मिलते तो वही सभी आइकन मिल जाएंगे, यहाँ पे भी आपको कोई चेंज नहीं मिलता है। क्विक सेटिंग्स में अगर आप जाते हो तो यहाँ पे पहले क्या था कि क्विक क्विक जो टिंट स्टाइल यहाँ पे दिया गया, ये पहले एस स्टाइल में सिर्फ टोगल था एक, लेकिन अभी अभी इसके अंदर ऑप्शन भी काफ़ी सारे ऐड कर दिए, जिसमें ट्रांसपेरेंट विथ एसेंट कलर आप यहाँ पे कर सकते हो, जो कि random colour choose random colour change होता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो रैंडम कलर जो है वाईफाई के यहाँ पे चेंज होता है। जब भी आप स्वाइप अप एंड डाउन करोगे तो अलग अलग कलर में देखने को आपको मिलेगा वो। तो इस तरीके जो है आप यहाँ पे कलर आप चूज़ कर पाओगे, जो कि पहले सिर्फ एस स्टाइल में ही था टोगल सिर्फ। और नीचे में अब आपको यहाँ पे ब्राइटनेस स्टाइल देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे जो है ये ब्राइटनेस स्टाइल है, जो कि मैं यहाँ पे थिक वाला सेलेक्ट किया तो कुछ इस तरीके से ब्राइटनेस लेटर देखने को मिल रही है। और एंड्रॉइड 12 का भी स्टाइल जैसे कि आपको यहाँ पे मिल जाता है, तो यहाँ पे एंड्रॉइड 12 वाला स्टाइल भी आप यहाँ पे ब्राइटनेस स्टाइल चूज़ कर पाओगे, जो कि पहले बिल्कुल भी ब्राइटनेस स्टाइल यहाँ पे ऑप्शन नहीं था। और फिर यहाँ पे नीचे अगर आप आते हो तो किसी भी ऑप्शन में आपको कोई चेंज नहीं मिलेगा। डाटा यूजर्स ये सारी चीज़ें आपकी काम कर रही जैसे कि पहले काम कर रही थी, तो यहाँ पे आपको कुछ और कुछ नहीं मिलता। बाकी ये वाला जो है अभी चेंज हो रहा है, अभी भी ऑफ करने के बाद भी तो थोड़ी देर में आपका ऑफ हो जाएगा, इंस्टेंट कभी कभार ऑफ नहीं होता, थोड़ी देर में ऑफ हो जाएगा। एंड फिर नीचे आपका ट्रैफिक इंडिकेटर इंडिकेटर हो गया, जहाँ से आप इंटरनेट स्पीड इनेबल कर पाओगे, तो ये भी सेम है। वहीं हार्डवेयर में चलते हो, हार्डवेयर के अगर बटन में जाते हो तो यहाँ पे बटन के अंदर आपके जो वॉल्यूम स्टाइल है, पिछले अपडेट में बताया था, पिछले अपडेट में ये सब आए थे, तो ये पूरा पूरा आपका सेम रहेगा, पिछले अपडेट वाला ही। सो ऐप वॉल्यूम भी आपका सेम पहले की तरह ही मिल जाता है। नेविगेशन में जाओगे तो इसकी सेटिंग भी पूरी सेम है। एंड पावर मेन्यू के अंदर भी आपको कोई चेंज नहीं मिलता, एडवांस रिस्टार्ट आपको यहाँ पे मिल जाता है। और बाहर में अब क्या चेंज हुआ है कि नेटवर्क एंड इंटरनेट के अंदर अगर आप जाते हो, इसके वाईफाई में जाओगे तो वाईफाई के अंदर वाईफाई प्रेफरेंसेस में जाओगे तो यहाँ पे वाईफाई का टाइम आउट अब मिलता है करीब एट आवर तक का, तो ये न्यू आपको देखने को यहाँ पे मिलने वाला जो कि पहले नहीं था। और यहाँ पे आपका कनेक्टेड डिवाइस के अंदर भी ब्लूटूथ जो टाइम आउट है ये भी आपको न्यू देखने को यहाँ पे मिल जाता है। वहीं कनेक्टेड डिवाइस में अगर आप जाते हो तो कास्ट आपका काम कर रहा है तो कास्ट आप यूज़ कर पाओगे। और फिर अगर हम यहाँ पे बैक करते हैं तो बाहर आपका ऐप एंड नोटिफिकेशन हो गया, जिसमें आपका यहाँ पे डिफ़ॉल्ट ऐप्स की अगर बात करें तो पूरी तरीके से सेम है, रेवन लॉन्चर मिल जाता है, लेकिन रेवन लॉन्चर के अंदर आपको चेंजेस मिलती हैं, जो कि सेटिंग में चल के आपको दिखा दूँ। तो एक नोट यहाँ पे मिल जाता है कि अगर यहाँ पे कुछ भी अप्लाई आप करते हो तो आपको डायरेक्ट कट कर नहीं देना है, डायरेक्ट बैक बटन जो है या बैक बटन या फिर जेस्चर आप जो है यहाँ पे बैक वाला यूज़ करके बैक करो डायरेक्ट, तब ये सही से अप्लाई आपका जो भी है यहाँ पे चेंजेस आप करते हो वो अप्लाई हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे चेंज की बात करें तो यहाँ पे आइकन साइज आपको न्यू मिलने वाला है और आपका जो डॉक सर्च बार आपको मिलता है ये वाला यहाँ पे ये सर्च बार ये आपको न्यू देखने को यहाँ पे मिल जाएगा।
एंड नेक्स्ट आपका यहाँ पे हो गया आपका ड्रॉयर बैकग्राउंड हो गया, ये आपको न्यू मिलने वाला है। और फिर आपका show free RAM in recent, तो ये भी आपको न्यू मिलने वाला है। तो अगर आप रिसेंट पे देखोगे तो ये रैम का जो है शो कर रहा है, तो ये आपको न्यू देखने को मिल जाता है, जो कि आप यहाँ से ऑन ऑफ कर पाओगे। सो हॉट सीट बैकग्राउंड मिल जाता है। तब ये भी क्या है कि यहाँ पे आपका बैकग्राउंड आप देख सकते हो, यहाँ पे जो डॉक साइड डॉक पे देखने को मिल रहा है बैकग्राउंड ये वाला, जो कि काफ़ी लुक काफ़ी अच्छा लुक दे रहा है, ये आपको मिल जाता है हॉट सीट बैकग्राउंड। तो इससे जो है यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो आप। बाकी तो हिडन ऐप्स मिल जाता है और बाकी सारी सेटिंग में कोई चेंजेस नहीं है। तो इतनी सेटिंग में चेंजेस आपको यहाँ पे लॉन्चर पे मिलती है। और अब हम यहाँ पे चलते हैं इसके बैटरी के अंदर में। तो बैटरी की सेटिंग में तो आपको कोई चेंज देखने को नहीं मिलता, लेकिन बैटरी बैकअप की बात करें फोर आवर नॉर्मल ब्राइटनेस पे वीडियो प्ले करने के बाद सिक्सटी टू परसेंट बैटरी हमें यहाँ पे देखने को मिली है। ये ओवरक्लॉक्ड भी है। पिछला जो स्लीपी कर्नल था उसके अंदर अगर बात करें, ऑफिशियल वाला जो था उसके अंदर फोर आवर थर्टी टू मिनट के करीब प्ले किया था तो सिक्सटी परसेंट मिला था, यानी कि आसपास ही बैटरी आपको मिलती है पिछले अपडेट जैसी ही, वैसे ज़्यादा कुछ खास फर्क नहीं है। डिस्प्ले के अंदर आपका हाई टच सेंसिटिविटी का ऑप्शन आपको न्यू देखने को मिल जाएगा यहाँ पे, तो एक ऑप्शन आपका न्यू ऐड हुआ है। और फिर अगर आप स्टाइल एंड वॉलपेपर्स में जाते हो तो यहाँ पे आपके वॉलपेपर में तो हालांकि कोई भी वॉलपेपर न्यू नहीं मिला है, जो पहले मिलते थे वही सभी वॉलपेपर रहने वाले हैं। ग्रिड आपका सेम है, लेकिन क्लॉक स्टाइल के अंदर आपको दो क्लॉक लास्ट की दोनों क्लॉक ये आपको न्यू मिल जाते हैं, जिसमें ऑक्टावियस वाला आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरीके से ये मिल जाते थे, ये दो क्लॉक आपको न्यू मिल जाएगी। और ऑफिशियल वाले में पहले यहाँ पे स्क्रीन अटेंशन एक था ऑप्शन, जो कि यहाँ अनऑफिशियल में हमें देखने को नहीं मिलता। और लॉक स्क्रीन में जाता तो ऑफिशियल में ऑलवेज तो टाइम इन्फो भी था, जो कि यहाँ पे हमें नहीं मिलता है। और फिर बैक करते हैं तो यहाँ पे एम्बिएंट डिस्प्ले हो गया, जो कि पहले की तरह बस ऑलवेज ऑन नहीं मिलता। डिस्प्ले कटआउट न्यू ऐड हुआ है, जिसमें नोच बार किलर मिल जाता है, जो कि हमारे में नोच बार है ही नहीं, तो कहीं से भी किल नहीं करने वाला है। और फिर अगर हम यहाँ पे चलते हैं इसके साउंड के अंदर में, तो साउंड की भी सेटिंग्स अगर आप देखोगे तो मोस्टली सेम ही है, लेकिन नीचे डायरेक्ट साउंड आपको मिल जाता है इसमें, जो कि ऑफिशियल में ये चीज़ नहीं मिलता, लेकिन ये काम नहीं कर रहा है। ऑडियो एम्पलीफिकेशन आपको ये भी न्यू मिल जाता है, लेकिन ये आपका बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है। और फिर आपका हो गया सिक्योरिटी, तो सिक्योरिटी की सेटिंग में तो ऐसा कोई चेंजेस नहीं मिलेगा, नॉट इनक्रिप्टेड रोम है ये। और फिर यहाँ पे आपका जो फिंगरप्रिंट है बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है, जैसा पहले काम करता बिल्कुल फास्ट आपका यहाँ पे भी काम कर रहा है, तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। फेस अनलॉक भी अच्छे से काम कर रहा है और फिंगरप्रिंट भी आपका काम कर रहा है यहाँ पे। हालांकि यहाँ पे सेटिंग्स के मामले में कोई चेंज नहीं रहेगा और आप यहाँ पे ऐप लॉक भी आराम से यूज़ कर पाओगे। फिर नीचे आपको डिजिटल वेलबींग का सपोर्ट ये देखने को यहाँ पे मिल जाता है और नीचे आओगे तो सिस्टम मिल जाता है। और यहाँ पे जेस्चर, जेस्चर के अंदर पहले ऑफिशियल में अगर आप देखोगे तो हमें सिस्टम नेविगेशन नहीं मिलता था, लेकिन इसके अंदर आपको मिल भी रहा है और ये काम भी कर रहा है। बाय डिफॉल्ट इनेबल ही आप देख सकते हो यहाँ पे जेस्चर, और ये बिल्कुल इसी तरीके से काम कर रहा है यहाँ पे। और जो सेंसिटिविटी सेटिंग्स मिलती है तो कुछ इस तरीके से आई मी बटन स्पेस यहाँ पे जो दिया गया है, अब ये काम कर सकता है। कीबोर्ड हमारा है, कीबोर्ड के नीचे जो स्पेस मिल रहा है इस स्पेस को आप इनेबल एंड डिसेबल कर सकते हो। यहाँ पे आई मी बटन स्पेस को ऑफ कर दिया, ये बिल्कुल हट चुका है। तो इस तरीके से जो है आप इसे यूज़ कर पाओगे। बाकी तो जेस्चर वाला लेंथ सारी चीज़ आपको मिल ही जाती है यहाँ पे। और जेस्चर आपका इसके अंदर काम कर रहा है। आपका जो आप यहाँ पे आप इसे ऑफ नहीं कर सकते, एक चीज़ याद याद रखना कि आप इसे जो है ऑफ नहीं कर सकते।
बाकी यहाँ पे आपका जो है हार्डवेयर बटन भी साथ में काम करता है जेस्चर के। बाकी हार्डवेयर बटन लाइट की बात करें तो वो भी आपका काम कर रहा है यहाँ पे। और थ्री बटन नेविगेशन जैसे कि आप अगर यूज़ करते हो इसके अंदर, उसे कोई यूज़ करेगा नहीं, हमें हार्डवेयर बटन मिल ही जाता है तो जेस्चर पे ही रहेंगे सब। लेकिन जब भी स्विच करोगे थोड़ा सा टाइम ले रहा है यहाँ पे। बाकी आपके हार्डवेयर बटन जो कि इन डिस्प्ले यहाँ पे नेविगेशन बार मिलता है उसमें पिक्सल एनिमेशन भी आपको मिल जाता है। तो चीज़ आपको यहाँ पे दिखा दिया। बाकी जब भी स्विच करो थोड़ा सा टाइम दे देना कुछ सेकंड, उसके बाद यूज़ करोगे काफ़ी अच्छे से काम करेगा। लेकिन इसे आप ऑफ नहीं कर सकते सिस्टम नेविगेशन को, जेस्चर या नेविगेशन बटन को यूज़ करना ही पड़ेगा। एंड स्वाइप टू स्क्रीनशॉट आपको यहाँ पे मिल जाता है जो कि अच्छे से काम कर रहा है, लॉन्ग स्क्रीनशॉट भी मिल जाएगा। और फिर आपको पावर मेन्यू मिलता है और यहीं पे नीचे एडेप्टिव प्लेबैक मिल जाता है। और लास्ट में देखोगे तो टॉर्च की सेटिंग मिल जाती है, येलो और व्हाइट टॉर्च को आप कंट्रोल कर पाओगे। एंड अब चलते हैं स्टेटस बार में। तो स्टेटस बार के बाकी ऑप्शन के बारे में तो आपको बता दिया कैसे क्या होगा, ब्राइटनेस स्लाइडर ये सारी चीज़ों के बारे में। लेकिन यहाँ पे टाइल्स की बात करें तो एओडी का टाइल रिमूव हो चुका है यहाँ पे, जैसे कि अनऑफिशियल वाले के इसके अंदर। एंड Gaming Mode का रिमूव हुआ है और एफपीएस इन्फो पहले था जो कि वो भी रिमूव हुए। तीन टाइल रिमूव हुए हैं। न्यू क्या है तो कोर्वस जेन आपको यहाँ पे न्यू देखने को मिल जाएगा, लेकिन इसमें भी आपको प्रॉब्लम मिलती है। आप देख सकते हो यहाँ पे ये यहाँ पे जो है काम नहीं कर रहा है, तो इसका प्रॉब्लम आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन कैसे काम करेगा इसके बारे में भी आपको यहाँ पे बताने वाला। हालांकि ये जो है आपका काम कर जाएगा, बस कैसे काम करेगा उसके बारे भी आपको बता देता हूँ। तो सिंपली आपको क्या करना है, कोर्वस जेन का एपीके डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएगा, तो इसको जो है डाउनलोड कर लेना। एंड सिंपली आपको इसको नॉर्मली एप्लीकेशन की तरह सिंपली यहाँ पे इंस्टॉल कर देना डायरेक्ट इस तरीके से। और जब ये इंस्टॉल हो जाए तो सिंपली आपको इसको जो है डन कर देना है। और ये होने के बाद आप जाओगे स्टेटस बार में अपने जेन जो कि कोर्वस जेन है उस पर क्लिक करोगे तो ये आपका काम करना स्टार्ट कर देगा। तो यहाँ पे आप इसका यूज़ कर पाओगे। ये उसी तरह काम करता है जैसे कि MIUI पे आपको फोकस मोड मिलता है और ऑक्सीजन ओएस पे ऑक्सीजन ओएस पे Zen Mode मिल जाता है, लेकिन यहाँ पे आपको डिसेबल करने के लिए मिल जाता है। उन पे क्या होता है कि उतने टाइम के लिए सेट किया तो उतने टाइम बाद ही आप जो है कुछ भी कर पाओगे अपने फ़ोन में, नहीं तो आपके फ़ोन का अगर आप रिलैक्स देना चाहते हो, थोड़ा सा टाइम लेना चाहते हो तो इसे इनेबल कर सकते हो। ये जो है काफ़ी अच्छा काम करता है। बाकी उन सब में तो ऑफ करने का नहीं होता है, उस टाइम खत्म होने के बाद ही ऑफ होता है। लेकिन यहाँ पे डायरेक्ट आपको नीचे बटन भी मिल जाता है ऑफ करने के लिए और बैकग्राउंड वॉलपेपर जैसे कि आप चेंज कर सकते हो इसके अंदर में। तो इस तरीके से जो है आप यहाँ पे इसका यूज़ कर पाओगे Corvus Zen Mode का। और अब हम यहाँ पे बात करते हैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग की। तो यहाँ पे भी आपका जैसे कि डॉट वाला जो ऑप्शन न्यू मिल जाता है, लो क्वालिटी का, और बिगर फाइल साइज, तीन ऑप्शन आपको न्यू मिल जाता है स्क्रीन रिकॉर्डिंग के अंदर में, जो कि पहले नहीं थे। और यहाँ पे आपका स्क्रीन रिकॉर्डिंग किस तरीके से काम करे उसको भी हम यहाँ पे दिखा देते थे। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये काम कर अच्छी तरीके से, बस हल्का हल्का सा लैग यहाँ पे कर रहा है, तो हैवी लैग आपको देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन हल्का लैग मिल जाता है। ऐप ओपनिंग आपकी यहाँ पे काफ़ी अच्छी रहने वाली, स्मूथ ऐप ओपनिंग आपको इसके अंदर में मिल जाती है, कोई हैवी लैग नहीं मिलता। कोई हैवी एप्लीकेशन जैसे कि आप ओपन करते हो तो उसको भी जो है अच्छी तरीके से ओपन कर लेता है। एनिमेशन लैग काफ़ी लाइट सा उसके अंदर रहेगा। बाकी नीचे रैम का तो आपको मिल ही जाता है, लेकिन जो बटन तीनों आपको मिलते हैं यहाँ पे, इनमें भी चेंजेस है। एसन कलर बेस्ड ट्रांसपेरेंट अब आपको मिल जाता है, पहले थोड़ा सा अलग देखने को मिल जाता था, ये चेंजेस आपको मिल जाएंगे। बाकी स्क्रीनशॉट में ऑप्शन तो आपको सेम ही मिलेगा, लेकिन थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट में आपको स्क्रॉल का मिल जाता है।
और डिफ़ॉल्ट कैमरा आपको जैसा कि पहले मिलता था वही डिफ़ॉल्ट आपको इस अनऑफिशियल में भी मिल जाता है। और फिर आपका कैमरा Gcam आप यूज़ कर सकते हो यहाँ पे। और क्रोमियम आपको यहाँ पे मिल जाता है, पहले डिफ़ॉल्ट में आपको क्रोम भी नहीं मिलता था, लेकिन यहाँ पे आपको बाय डिफ़ॉल्ट जो है क्रोमियम देखने को मिल जाता है, जो कि सभी डिवाइस में चीज़ देखने को मिला है हमें। और एक चीज़ और है कि ऑफिशियल में हमें एफएम भी देखने को नहीं मिलता था, लेकिन अनऑफिशियल वाले में इसके अंदर एफएम मिल जाता है और ये एफएम आपका काम भी करता था, आप यहाँ पे यूज़ कर पाओगे। हाँ, ओके गूगल का बग रहने वाला ये काम नहीं करता, तो ओके गूगल का बग आपको देखने को मिलेगा इसके अंदर में। एंड गूगल फोटो जैसे कि यहाँ पे हमें देखने को मिल जाता है, जो कि मैं यहाँ पे थोड़ा बड़ा जी एफ सेलेक्ट किया तो शायद उसकी वजह से आया होगा, लेकिन यहाँ पे कोई भी अनलिमिटेड स्टोरेज नहीं मिलता है गूगल फोटो के अंदर में भी हमें। और ये रोम आपको वनीला बिल्ड के साथ ही मिलता है। प्ले स्टोर की तरफ चले तो प्ले स्टोर आपको इसके अंदर सर्टिफाइड मिल जाता है, यानी कि सेफ्टी नेट आपका इसके अंदर पास है, तो विदाउट रूट आप आराम से बैंकिंग ऐप को यहाँ पे यूज़ कर पाओगे बिना किसी प्रॉब्लम के। अब चलते हैं कॉलिंग की तरफ। तो कॉलिंग के अंदर क्या है कि यहाँ पे आपका वोल्टी काम कर रहा है, वीडियो कॉल भी काम कर रहा है, ब्लूटूथ ऑडियो आपका मीडिया एंड कॉलिंग दोनों पे यूज़ कर पाओगे। और ये रोम जैसे कि वनीला बिल्ड के साथ आता है, लेकिन यहाँ पे जीएफ जो है थोड़ा सा वाला बड़ा वाला जो है FlameGApps का फुल वाला फ्लश किया तो इसकी वजह से गूगल डायलर यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अगर आप इसका छोटा वाला फ्लश करते हो बेसिक तो आपको शायद एस पी डायलर मिलेगा, तो उसके अंदर कॉल रिकॉर्डिंग भी मिल जाएगी। जैसे कि मैं यहाँ पे जो है बड़ा थोड़ा फ्लश किया हूँ जीएफ, तो यहाँ पे गूगल डायलर देखने को मिल रहा है। तो, तो फिलहाल आपको दोनों ही डिस्क्रिप्शन पे लिंक पे आप जाओगे तो दोनों ही आपको मिल जाएंगे, बेसिक वाला भी फुल वाला भी जीएफ्स। तो आप जो भी फ्लश करना चाहो फ्लश कर लेना। फिलहाल मैं यहाँ पे जैसे कि बड़ा फ्लश किया तो उसके बाद गूगल डायलर है। एंड्रॉइड स्कोर की बात करें तो one lakh seven thousand eight hundred fifty four मिलता है और ये ओवरक्लॉक कर्नल के साथ इतना मिला है। पिछला जो ऑफिशियल वाला था उसके अंदर नॉन ओसी था और वहाँ पे वन लाख थ्री थाउजेंड था स्कोर। और यहाँ पे आप देखोगे आप गेम मोड, तो गेम मोड आपका जो है गेमिंग मोड जो है कुछ इस तरीके से मिल जाता है, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है, ट्रांसपेरेंट सा। और यहाँ पे जेस्चर को भी आप लॉक कर सकते हो और ये बिल्कुल लॉक हो जाता है, आप देख सकते हो यहाँ पे स्वाइप बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। और साथ ही साथ परफॉर्मेंस लेवल भी आप इस तरीके से सेलेक्ट कर पाओगे, सिक्स लेवल तक आपको मिलता है यहाँ पे। एंड ग्राफिक की अगर हम बात करें तो ग्राफिक आपको वही नॉर्मल मिलेगी, स्मूथ पे हाई और बैलेंस पे मीडियम तक का सपोर्ट। तो हम यहाँ पे स्मूथ एंड हाई पे खेलेंगे। लेकिन अगर मैं बात करूँ इसकी परफॉर्मेंस को लेकर के, तो परफॉर्मेंस आपको इसके अंदर ज़रूर बेटर देखने को मिलने वाली। आपका जो ऑफिशियल वाले बिल्ड थे उनसे आपको थोड़ी ज़्यादा बेटर देखने को यहाँ पे परफॉर्मेंस मिलने वाली है। जैसा कि आपको बताया था कि बैटरी के मामले में सिमिलर रहने वाला, उसमें ज़्यादा कुछ खास फर्क नहीं। हालांकि ये ओवरक्लॉक्ड है, वो नॉन ओसी था ऑफिशियल, फिर भी बैटरी के मामले में सिमिलर है। लेकिन परफॉर्मेंस आपको यहाँ पे ऑफिशियल वाले जो कि नॉन ओसी था उससे ज़रूर आपको बेटर मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे ओवरक्लॉक्ड है और कोई भी इसके अंदर आपको पिंग इशू ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला इसके अंदर में। बिल्कुल अच्छे से काम कर, पहले भी उसे आपको ऐसा कुछ दिक्कत नहीं था, लेकिन यहाँ पे भी आपको ऐसा कोई दिक्कत नहीं आता है और कोई भी ऐसी इशूज़ देखने को यहाँ पे नहीं मिलेगी और आराम से जो है आप गेम भी खेल पाओगे। यानी कि आपका Android 11 की रोम्स अगर आप ढूंढ रहे हो, लेटेस्ट में चाहिए, परफॉर्मेंस अच्छी चाहिए, तो इसके अंदर एक बार जो है आप ट्राई कर लेना, क्योंकि फिलहाल मुझे तो यहाँ पे काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस के साथ नोट फोर डिवाइस के हिसाब से अगर बात करूँ तो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस के साथ ही देखने को मिला है। और एनिमेशन भी काफ़ी अच्छा है। हाँ, स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हो तो लैग उस पर आपको ज़रूर मिलेगा, गेम अगर करोगे, अभी छोटा डिवाइस है उस पर इस तरीके की चीज़ें होंगी तो उस पर लैग आपको ज़रूर फील होगा। लेकिन ऐसे अगर हम बात करें तो काफ़ी अच्छा जो है परफॉर्मेंस के साथ आपको मिल जाता है। जो एनिमेशन है वो भी काफ़ी अच्छा मिलता है। और हैवी एप्लीकेशन अगर आप इसके अंदर ओपन करते हो तो उसमें आपको कुछ लाइट सा लैग मिलता है, कोई हैवी लैग नहीं है।
हाँ, एक बार जो है इसके अंदर मुझे काफ़ी हैवी लैग हुआ था, गेम में ओपन किया था, जैसे बैक करके स्क्रीन पे गया तो क्या हुआ कि स्क्रीन जो है पूरी एकदम लैग सी कर रही थी, लेकिन वो फिर फर्स्ट टाइम है तो उसके बाद फिर कई बार मैं गेम ओपन करके क्लोज़ करके देख रहा था, फिर एक भी बार मुझे ऐसी कोई दिक्कत नहीं आई थी, लेकिन एक बार मुझे आई थी, इसलिए आपको बता दिया, क्या मालूम आप में से किसी को आ जाए वो चीज़, तो इसलिए मैं आपको वो चीज़ बता दिया हूँ कि बस थोड़ी देर के लिए वो हुआ था, उसके बाद वो ठीक हो गया था। तो एक बार बस ये चीज़ मेरे साथ हुई थी, बाकी बस यही सारी चीज़ें थी जो कि इस रोम पे हमें मिलती हैं। अगर आपको कुछ पूछना है तो उसके लिए आप कमेंट करके आराम से पूछ सकते हो। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए, ताकि अगली वीडियो जब भी अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। और हमारे टेलीग्राम का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, तो कुछ ज़रूरी रहा करे तो वहाँ पर भी आप जो है पूछ लीजिए, क्योंकि कमेंट जो है ज़्यादा सभी कमेंट पढ़ना मुश्किल हो जाता है, काफ़ी कमेंट सब आने लग गए हैं, तो आप भी थोड़ा सा यहाँ पे समझ सकते हो, क्योंकि डेली के तीन वीडियो करता हूँ, उसके बाद फिर सारे कमेंट पढ़ना मुश्किल थोड़ा हो जाता है, टाइम उतना नहीं मिल पाता है, क्योंकि सुबह शाम मेरे को सिर्फ वीडियो बनाने में लग जाता है पूरा, उसके बाद ही टाइम मिलता है तो सारे कमेंट फिर देखना स्टार्ट करता हूँ, तब उसमें से भी कुछ मिस हो जाते हैं तो उसके लिए काफ़ी लोग जो है थोड़ा सा नाराज़ हो जाते हैं, क्योंकि मेरे साथ हो चुका है चीज़। तो इसलिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा आपको बोल दे रहा हूँ कि अगर कुछ ज़्यादा ज़रूरी है, ज़्यादा ज़रूरी है तभी आप जो है डीएम भी कर दिया करो, तो वहाँ पे मैं देख लूँगा शाम तक में ही, क्योंकि ज़्यादातर मैं रीड करता हूँ सभी कमेंट्स। तो बस यही था आज की इस वीडियो के अंदर में। तो वीडियो को अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching.